ब्रीफिंग का पैटर्न क्या हो में चलिए यहाँ पे शिव बैटे हैं यहाँ पे पारवती बैटी हैं एनरजी वो जब उठके ऊपर जाती है जितना अच्छा वो इंटराक्शन है मतलब जितने वो एक दूश्टे के क्लोज आते हैं उतना अच्छा आपका लागा महादेव ने यह कहा कि अगर तुम चंड्रमा की एनर्जी के साथ सिंख में आ जाते हो तो तुम उनिवर्स की एनर्जी के के साथ अगर आप सिर्फ मैटर है मतलब अगर आप ऐसे बैठे हैं बीटा लेवल में है उस तरीके से आप कुछ भी मैनिस्पें कर सकते हैं एनरची से एनरजी को बदला जा सकता है मैटर से इनरजी को नहीं बदला जा सकता है जब आप इने magnifica dude और ये जो युनिवर्स की प्रान उर्जा है, उसको आप अंदर लेगे। मापार्वती ने भगवान शिव से पूचा कि हे महादेव, आप इस पूरे युनिवर्स को कंट्रोल कैसे करते हैं। तो बगवान ने का कि हे देवी मैं कुछ भी कंट्रोल नहीं कोड़ा, मैं तो सिर्फ लोगों की जो सांस है, उसको कंट्रोल है। तो आपके एनर्जी का और आपके सांसों का बड़ा गहरा रिनेशन है। तो नमस्ते सभी लोगों को, my name is Manish K. Maurya और मैं एक, by passion I'm an astronomerologist, law of attraction coach, swarvigyan expert and vasu expert and by education I'm an engineer. तो मैंने MS किया है, Binghamton University in New York से, मैंने I am Calcutta से executive MBA किया है, now I am living in US, मैं वहाँ एक multinational company में काम करता हूँ, बट मेरा passion है इस direction में, और मैं अपनी research करते रहता हूँ, अपनी findings, तो वो share करने का मतलब मेरा thought process. बट एक engineer law of attraction में का से आगया, relationship coach में का से आगया? यह आज से, I think, 10 साल पहले मेरा भी thought process ऐसा ही था, कि मतलब यह चीज़े काम नहीं करती, इसमें कोई दम नहीं है, कुछ भी नहीं, especially जो हमारा vedic wisdom है, इतना amazing है, आप समझ लीजिए कि यह science है, ठीक है? जब law of attraction पर मैं काम कर रहा था, तो मेरा, जैसे कहते हैं ना कि यह west से आया हुआ है, बट मेरा thought process है कि यह west से नहीं आया हुआ है, इतनी powerful चीज़ जो है, यह कहीं ने कहीं बनी तो यहीं पर है, तो जब उसमें research करना शुरू किया, उस angles research करना शुरू किया, तब बड़ी सा पैदा होते हैं, ठीक है, तो आपके शरीर में पांच layers होती है, अनमयकोष, प्रानमयकोष, मनोमयकोष, विज्ञानमय और आनन्द में, आनन्द जो है वो चरम की अवस्था है, जो समाधी जिसको हम कहते हैं, जो तुरिया की अवस्था हम कहते हैं, तो वो आनन्द चरम की वस्ता है, हर इंसान जो है इस पाँच कोश में ही ट्रावल करते रहता है, जैसे अगर आप, मैं आप से भी बात कर रहा हूँ, तो यह हम फिजिकल इंटराक्शन हमारा हो रहा है, तो हम इसको कहते हैं कि यह हम अन्नमय कोश में कहीं-कहीं बने वह जिसको हम बीटा ब्रेइन उसमें different frequencies होती है जो आपका प्राण में है वो भी कहीं न कहीं बीटा में ही काम करता है मनो मैं कोश जो है वो अलफा में चला जाता है और उसके बाद अगर आप जो है डिल्टा फ्रिक्वेंसी जो होती है वो आप उसको कहते हैं विज्ञान मैं कोश और उसके बाद की जो फ्रिक्वेंसी है वो आनंदम है जो की मतलब एकदम ऐसा समझने जीज़े की जसके समय रुक गया आप एकदम उस डीप स्टेट में चले गए समाधी में चले गए जहां पे की चीज़े एकदम स्टिल हो गए आपकी ठीक है तो डाफिनेटली इन पाँचो चीज़ों को हम इनकी पाँचों चीज़ों की फ्रिक्वेंसी डिसकस करेंगे लेकिन उससे पहले सुवर्विज्ञान के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि सुवर्विज्ञान जो है ये भगवान शीव ने मापरवती को ये पूरा ज्यान दिया था शीव शुरवदय सास्त्र करके एक सास्त्र है जहां पर ये पूरा का पूरा जो ज्यान है उसको लिखा गया था मापरवती ने भगवान शीव से पूचा कि हे महादेव आप इस पूरे universe को गंट्रोल कैसे करते हैं तो ब्गवान ने कहा कि है देवी मैं कुछ भी कंट्रोल नहीं करता मैं तो सिर्फ लोगों की जो साное उसको कंट्रोल करता हूं तो यह सिर्फ एक जो सांस ब्गवान ने कही उस सांस पे पूरा का पूरा विज्ञान बन गया, जैसे हम कहते हैं न स्वर विज्ञान, ठीक है, या फिर स्वर योग, ठीक है, तो फिर देवी ने कहा कि अगर ऐसा है महादेव, तो मुझे कुछ ऐसा ग्यान दीजिए, कि जो इनसान है, वो ये जो नौग रहा का चक्कर है और जितनी ये चीज़े हैं, उनसे बाहर निकल जाए, कुछ ऐसा ग्यान दीजिए, कि जगर इनसान इसको प्रयोग करना शुरू करे, तो उसके जीवन में वो चमतकार घटित होना शुरू हो जाए, उसको ये जो समय का चक्कर है, जितनी भी चीज़े हैं, उससे वो बाहर जाए, तो तब भगवान ने पूरा का पूरा नौलेज जो है, देवी पारवती को दिया, और वो पूरा का पूरा रिकॉर्ड हो गया आपके शिवस्वरादय सास्त्र में, ठीक है, अब देखिए, इसमें दो चीज़े है, स्वरविज्ञान और स्वरयोग, ठीक है, स्वर प्राण उरजा है, ठीक है, जब आप इनहेल करते हैं, तो यह जो युनिवर्स की प्राण उरजा है, उसको आप अंदर लेते, ठीक है, और जितना अच्छा आपका इनहलेशन होगा, उतनी सारी प्राण उरजा आप एब्सॉर्ब कर रहे हैं, कौन कंट्रॉल कर रहा है जागरित होंगे उतनी सारी प्राण उर्जा जो है आप अपने शरीर के अंदर लेते चले जाएंगे होता क्या है उससे जो एनरजी है जो कुंड़नी एनरजी हमारे यह हमारे मुलाधार से उठती है लेकि हमारे शरीर में क्या है पंच प्राण में क्या होता है यह प्राण व करते हैं आपने प्रान वायू अंदर ली ठीक वो जाके समान वायू से मिलके वो क्या करती है अपान वायू बनाती है और वो क्या करती फिर वहां से उस एनर्जी को उठाती है ठीक जो हमारी नाभी है वहां से 72,000 नाडियां हमारे पूरे शरीर में एनर्जी चैनल से ठीक है जब यहां से समान वायू जब नीचे से energy कुनली वाले energy उठाती है तो वो पूरे शरीर में फैलता है वहीं से आपको उर्जा मिलती है और फिर वही उर्जा उठके यहां पे आती है उडान वायू के पास और यह उसको लेके जाता है यहां पे अब क्या होता है जितना यह एक दूसरे के जो यह energy है और जो यह consciousness जो शीव जिसको मैं कह रहा हूँ जितना यह एक दूसरे के नजदीक आएंगे यह union हुआ स्वर योग तो योग है स्वर मतलब क्या सांस और योग मतलब union तो यह जो union है न जितना union यह अच्छा होगा जितना अच्छा यह interaction होगा इसको हम कहते हैं लीला भगवान, शिव और पारवती का interaction जो है वो लीला हो रहा है यह पुरी स्रिष्टी बनी है न यह स्रिष्टी भी वैसे ही बनी है भगवान, शिव थे उनके मन में एक्छा आई कि हम, मैं एक हूँ, मुझे दो बनना है भगवान, शिव और मा पारवती अलग-अलग होगे फिर इनका आपस में interaction शुरू हुआ जो यह interaction है इस लीला से ही पुरे स्रिष्टी का creation हुआ different different form of interaction हुआ इसलिए different different form of लोग बने, लोग बने, कुते बने पहाड बना, ठीक है ऐसे ही अब हमारे यहाँ पे शिव बैटे है यहाँ पे पारवती बैटी है, energy वो जब उठके उपर जाती है जितना अच्छा वो interaction है, मतलब जितने वो एक दूसरे के close आते है उतना अच्छा आपका life हो उतनी ज़्यादा आपके life है महादे अगर जागरीत हो गए तो जीवन में तो सफलता आनी है तो उतनी ज़्यादा आपकी जो है energy positive है उतना आप higher frequency पे vibrate कर रहे है और life में बहुत सारी सफलता आनी शुरू हो जाएंगे ठीक लेकिन अगर आप inhale अच्छे से नहीं करते है जो एक्स्प्रियम किया process अभी पंच वायू का मालने जी आपने प्रान वायू ली सिर्फ आप यहीं तक लेके चलेगे क्या हुआ वो सवान से मिला नहीं उसने अपान भी create नहीं किया तो आपको फिर physical issues जैसे constipation, lose motion इस तरीके आपकी जो अपान वायू है वही क्या करती है excreatory का काम करती है जो भी waste आपकी body में उसको निकालने का काम करती है अब आपकी प्रान वायू आपने क्या करते है shallow breathing करते है ठीक है अब वो origin downward flow करने लगी तो जब downward flow करने लगी तो क्या हो गया अब वो जो बनना चाहिए जो उनको मिलना चाहिए वो मिलाप नहीं हो रहा है तो क्या होगा धीरे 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 फिर वो stress और बाकी की चीज़े आपकी life में आने शुरू हो जाने मुझे दो चीज़े पूछना चाहूँगा जो अभी आपने breathing का बताया breathing का pattern क्या होना चाहिए एक तो इस पे मेरे को आप बताओ कही ना कहीं ये चीज उसी से ही जुड़ी है दूसरा जब भी हम दो नाडियों की बात करते हैं सुर नाडियों इसको एक बर प्रीज आप पैड़ करो देखिये कैसा है कि हमारे शरीर में तीन प्राइमरी ऐसे तो 72,000 नाडियां हैं और श्रीव पुराण में 3.5-3.5 नाडियों की बात की गई तो आप सोच कि देखिए जिसने इन चीजों को experience किया होगा कि हमारे शरीर में 3.5-3.5 नाडियां है वो कितने skilled रहे होंगे हम लोग अपने वेदिक wisdom को बड़ा उस तरीके से देखते हैं अरे साब फालतू है वो बड़ा गलत thought process है मतलब ये tools हैं जिसको use करके हम अपने life में next level पे जा सकते हैं ठीक है ये मतलब सूरे से controlled है वहां की energy absorb करता है जो इडा है इसको हम left nostril कहते हैं और पिंगला और जब दोनों से सांस चलनी शुरू होती है तो वो center जो है उसको हम सुशुमना कहते है अब देकि हमारे शरीर में 7 चक्राज है ठीक है क्या होता है ये आप माल दीजिये आपके center नाडी है ठीक है सुशुमना है यहां से आपके मुलाधार से इडा और पिंगला निकले यहां पर आके मर जो हुए तो तीनों एक जगा पर मर जो हुए ये second center बन गया सौधिष्ठान चक्रा फिर उपर उठे मनिपूर चक्रा इस तरीके से all the way to आग्या चक्रा आते है ठीक है जब आप inhale करते है मैंने बताया उर्जा उपर उठती है अब ये जो उर्जा उपर उठ रही है ये क्या होता है आपके इडा और पिंगला से flow कर रहा है ठीक है ये आपका union मैंने पताया ना union, divine union और lunar energy तो ये union हो गया मतलब आपको भौतीक जगत मेंगर सफलता चाहिए तो इस union का होना बहुत ज़रूरी है अगर ये union शिव और शक्ती नहीं मिले तो वो उतकृष्ट creation जिसको हम मैं कह रहा हूँ वो creation नहीं होगा जितने वो दूर होंगे वो creation गड़बडवाला होगा समझते हैं आप मतलब negative creation होगा और जब negative creation life में होगा तो क्या होगा सब negative ही होगा तो अब ये जो union हो रहा है ऐसे होते होते आपको भौतीक जगत में सफलता मिली ये आपका union हो गया divine union क्या होता है ये जो energy उपर उठनी शुरू हो गई ऐसे उठते उठते एक दिन ऐसा आएगा कि अब ये उर्जा इडा और पिंगला duality से ना flow करके आपके शुशुमना से flow कर जाएगी ये breathing pattern आप बता रहे हो ना आप bliss में चलेगा होगा कैसे ही जो मैंने आपको पंच प्रान explain किया तो एक mantra देता हूँ मैं आपसे सांस ना भी से चले ये सबके जीवन का मूल मंत्र होना चाहिए जब भी हम breathe करते हैं आज because of we have this life जहाँ पे हम बड़े ही busy हैं बहुत stress है बहुत सारी चीज़े हैं तो हम बड़ा ही shallow breathing करते हैं मतलब shallow breathing मतलब सांस लिया यहां तक सांस गई और वहाँ से बाहर निकल ठीक है जब भी आप सांस ले रहे हैं आपका जो ना भी है वो ऊपर उठना चाहिए पेट थोड़ा अंदर रहना चाहिए तो लोग थोड़ा purposely भी जो उसको अंदर खीच के रखते हैं ठीक है which is not good ठीक है तो जब भी आप breathe कर रहे हैं जब भी आप inhale कर रहे हैं आपकी ना भी बाहर निकलनी चाहिए अगर आप चोटे बच्चे को देखेंगे उनके पास बहुत एनरजी होती है ठीक है क्यों एनरजी होती है पिकास उनकी जो सांस है वो ना भी से चलती है ना भी से मतलब जब वो inhale करते हैं तो deep and long inhalation आपका पेट बाहर निकला ठीक है तो जब ये होता है तो जो मैंने process explained किया पंच बायू की वो पूरा का पूरा process complete होता है पूरे शरीर में जो प्राण बायू है वो अच्छे से flow करती है जो शक्ती नीचे बैठी है उनको एक माध्यम चाहिए वो माध्यम मिलता वो उपर उठके शिव के पास जाती है जब शिव शक्ती मिलते हैं तो जीवन में चाहिए होते है तो एक सिर्फ सिंपल सा मंत्रा है अगर आपने अपने सांस पे ध्यान दे दिया जैसे उसके लिए सिंपल सी practice ही है कितनी देर करनी है नहीं कोई timing नहीं कोई चक्कर नहीं पालना है सिर्फ आपने एक practice develop कर रहा है कि आपकी सांस जो है नाभी से चलनी शुरू हो जा सुबह कर लिया सुबह जब सो के उठे विस्तर छोड़ने से पहले दो मिनट ती मिनट कर लिया दिन में जब भी आप aware है जब भी आपको ध्यान आ गया आपने मन भर के सांस हावा तो free है लेकिन इतना चमतकारी है ये ये अगर आपने कर लिया आपकी सांस ना भी से चाहिए और ये धीरे-धीरे क्या होता अच्छिए कि ये natural है over the period of time हमने उसको in natural कर दिया हमने खराब कर दिया तो जब हम उस पे वापस चले जाते है तो सांस जब हमारी सही हो जाती है तो शरीर की उर्जा सही हो जाती जो महरा प्राण मै कोश है वो प्राण मै कोश सही हो जाता है और जो ये travel है अन मै से प्राण मै प्राण मैं से मनो मैं, यह travel तभी होगा जब आप प्राण मैं से मनो मैं में जाएंगे आप directly मनो मैं में कभी नहीं जा सकते उसका क्या impact पड़ता है मनो मैं में जाने का वो मैं बाद नहीं explain करेंगा तो इस तरीके से जो आप देखिए यह एक चीज हो गई कि सांस इस तरीके से अगर आप लेंगे आपकी उर्जा अपवर्ड डिरेक्शन में जिसको हम उर्धोगामी कहते हैं वो फ्लो करना शुरू करेगी अधोगामी, डाउनवर्ड नहीं रहेगी जो कि बहुत अच्छी चीज है एक सिंपल सी प्राक्टिस है आप दिन में कभी भी अवेर हो गए जब भी आपको याद आ गया और यह अगर आपने महीने, दो महीने कर लिया तो अब यह नाचुरल हो जाएगा अपने आप, आपकी सांस अब यहीं से चलनी शुरू हो जाएगी अब हमेशा शीव और शक्ति मिले जा रहे है जितनी बार interaction हो रहा है बढ़िया वाला interaction हो जीवन में चमतकार मतलब यह सिर्फ सांस से जीवन में चमतकार हो जाएगा, कोई remedy कोई कुछ नहीं, सिर्फ सांस से जीवन में चमतकार हो जाएगा, समझ दीजा यह मुझे थोड़ा magical टाइप लगा है अब देखे यह एक चीज़ हो गई scientifically इसको समझते है यह हमारा frontal lobe है जब हम energy यहां से उठके यहां जाती है तो हमारा frontal lobe activate होना शुरू होता है जब frontal lobe activate होना शुरू होता है तो आपकी जो analytical skill है जो आपकी सोचने समझने की चमता है और decision लेने की capability अब आपना ऐसे rush में decision नहीं ले रहे बड़ा आराम से, बड़े तरीके से मतला आपका जो vision है न परस्पेक्टिव बड़ा wide हो गया तो जब आपका frontal lobe activate हो रहा है तो आपका perspective wide हो गया नाक से blow करिए बताए ये consistency, एक कोई nostril चल पर एक किसी हाथ पर हवा आपको ज़्यादा मिल रहा होगा हाँ, इस वारे मिल रहा है, ठीक है तो क्या होता है, starting from the morning जब हमारा सुर्योदा होता है उस तमय हमारी left nostril start होती है, और every hour जो है वो alternate चलती है तो इसमें क्या होता है कि जो हमारा, जैसे कि अगर माली जी ये nostril चल रही है तो ये वाला जो part है, वो active है ठीक है, अब ये वाला part जो है वो cool down हो रहा है relax कर रहा है, ठीक है 24 by 7 body को काम करना है तो अब ये वाला part cool down कर रहा है जब ये nostril चल रही है तो ये वाला brain active होता है right nostril जब चलती है तो left brain active होता है जितने भी creative काम आपको करने है वो आपका जब left brain active है अगर आप करेंगे तो आप उसमें excellent जैसे आप music बना रहा है ठीक है अगर आपका left nostril active है तो you will go deep और आप बहुत कुछ अच्छा उसमें से ढोन के निकालेंगे scientifically क्या है कि जब ये active है तो ये cool down हो रहा है जब ये active है अब आपका left nostril active है right brain active है ये वाला हिस्सा cool down हो रहा है देखिए कैसा है शरीर जब alternate करता है तो क्या आपके शरीर पे अब stress नहीं पढ़ रहा है लगातार अगर आप दोनों nostril से सांस लेते रहेंगे तो क्या होगा शरीर पे stress पढ़ रहा है तो scientifically क्या होता है एक बार ये आया एक घंटा ये चला फिर switch हो गया तो अब इसको आराम मिल गया मतलब जो आपका right brain है वो है for physical work ठीक है कोई भी जहां पे आपको energy की जरूरत पढ़ती है ठीक है तो अगर energy की जरूरत हमने right brain active किया हमने काम किया utilize किया वापस से left brain active हो गया शांत हो तो ये जो balance है ठीक है स्वरविज्यान कहता है कि इस balance को आप maintain करें जब आप ये balance maintain करते है equilibrium तब ये जो energy है वो upward direction में flow करती है 90% cases में आज की date में क्या होता है लोगों की right nostril जो है वो लगातार चलती रहती है बट ऐसा क्यों होता है आप stress में है आपके दिमाग में है कि मुझे energy चाहिए मुझे energy चाहिए मुझे आप हाड़ वर्क किये जा रहे है आप stress लगाये जा रहे है greed आपके अंदर है कि मुझे और चाहिए मुझे और चाहिए ठीक है आप अगर मतलब 90% लोगों की जो night nostril वो लगातार वही चलती रहती है अब रगातार चलती रहती है क्या बहुत ज़्यादा energy आपके अंदर बहुत ज़्यादा stress हा जाएगा anger issues अब बड़े ही short tempered हो जाओगे छोटी छोटी चीज़ों पर आप तुरण बिखर जाओगे तो ये बड़ा important है कि जो आपकी right or left nostril है ठीक है और ये आपका life style है जिसकी वैसे ऐसा हो गया because you are not breathing properly ठीक है तो अगर आप सिर्फ एक simple सी practice ये अपना लो कि आपकी सांस नाभी से चले ठीक दूसरी practice ये है कि दिन में दिन में कौन है सुर्य प्रेजेंट है तो दिन में हमारी जो चंद्र नॉस्ट्रिल है वो चले सुर्य से उर्जा मिल रही है चंद्र जो है रहेगा थोड़ा ठंडा रहेगा तो आप optimum काम कर रहे है रात में जब आप सोने जाते हैं ठीक है रात में आप चंद्रमा आ आ गए तो आपकी जो सुर्य वाली नॉस्ट्रिल है वो थोड़ी से एनरजी आपको चाहिए जब आप रहता है वो जब आप सोने जाते हैं अगर आप ये करते हैं तो वो जो एक warm तरीके की फिलिग आती है हलका सा शरीर आपका गरम रहेगा तो आपको बढ़ी अच्छी नीन आती है वो वाली चीज फिर आप इससे अक्टिवेट कर सकते हैं तो दिन में चंद्र नॉस्ट्रिल चले आपकी लेफ नॉस्ट्रिल चले रात में आपकी राइट नॉस्ट्रिल चले जब राइट नॉस्ट्रिल चलती है आपको पता, अगर आपने इसको follow किया, आपका पेट कभी नहीं निकलेगा आपका fat कभी नहीं बढ़ेगा ठीक है, because when in the night when you are sleeping, ठीक है, जा आपकी right nostril चल रही है, नीद में आप अपना fat burn कर रहे है, ठीक है because that energy is moving and that वो जो warm है ना warmth जिसने create के आपकी body में, वो fat burn process शुरू कर देता है आपका stomach जो है मतलब बिल्कुल flat हो जाएगा अगर मैं आपसे crisp में पूछू कि सुवर्विज्यान मनुष से की कौन सी समस्याव का solution प्रोवाइड करवाता है तो क्या जवाब दोगे आप? देखिए एक तो मैंने आपको बता दिया ये energy वाला concept ठीक है, union, divide, union बता दिया, अब हम आते हैं lunar calendar ठीक है, जहां पर आपके इस question का answer में देता है हमारे शरीर में 70% water 75% water है, हम लोग moon से ये पूरा का पूरा प्रित्वी, देखिए हमारे वेदिक shares हम लोग, हमारे आभी भी वेदिक calendar में क्या चलता है, lunar calendar चलता है चंद्रमा को ही हम लोग priority देते हैं sun को नहीं देते हैं, ठीक है, इसके पीछे भी पूरा विज्ञान, ठीक है चंद्रमा क्या है, चंद्रमा आपके धर्ति को control कर रहा है, आपको हमको control कर रहा है, तो महादेव ने ये कहा कि अगर तुम चंद्रमा की energy के साथ sink में आ जाते हो, तो तुम universe की energy के साथ sink में आ जाते हो ठीक है, तो जो आपका प्राणमय कोश है, जो energy body है वो अगर sink में आ गई तो उसमें कोई, बढ़ा subtle level पे न मतलब vibrations जो है, मतलब अगर मालनीजी आप sink में नहीं है, अब subtle level पे vibration disturb हो गई, energy downward flow करने लगी, ठीक है, problem आने शुरू हो जाएगी, अगर आप sink में है तो energy कैसी हो जाएगी, अब sink में है तो आपका energy body बिलकुल balance है, energy output flow करेगी ठीक है, होता क्या है जैसे हमारे यहां शुकलपक्ष है, क्रिष्णपक्ष है, 15 दिन जो है शुकलपक्ष रहता है, 15 दिन क्रिष्णपक्ष, फिर हमावास्या और पुर्णिवा इस तरीके से आता है, जब शुकलपक्ष शुरू होता है, ठीक है, अब एक एक दिन को जो है वो इडा और पिंगला से डिफाइन किया गया है हमारे सास्तों में ठीक है जिस दिन शुकलपक्ष शुरू होता है उस दिन चंदर्मा का दिन है तो वहाँ से तीन दिन चंदर्मा का दिन होता है फिर तीन दिन सूर्य का होता है तो फिर तीन दिन चंद्रमा इस तरीके से चलता रहेगा आपकी, क्या कहते हैं, अमावस्या आ जाएगा शुक्ल पक्ष के बाद, उसके बाद जब पूर्णीमा, जब हम कृष्ण पक्ष में बढ़ते हैं, अब कृष्ण पक्ष में क्या है, सूर्य आ गए, चंद्रमा चले तो शुरू के तीन दिन जो है, आपकी पिंगला हो जाती है, सूर्य, फिर तीन दिन चंद्रमा इस तरीके से, पंदरे दिन उस तरीके से चलता है, ठीक है, तो जिसे मेरा एक इंस्टाग्राम का पेज है, जहाँ पे मनीश के महरया नाम से, वहाँ पे मैं every month के end में एक स्व सो के उठते हैं, ठीक, अब देखे हम क्या कर रहा है, अपनी energy को moon की energy के साथ sink करने की कोशिश कर रहा है, अब आप जैसे ही धरती पे पैर रखेंगे, energy कौन से ये, इडा वाली है, अब माल लिजे अगर आपने ये वाला पैर जमीन पर रखा और आपकी ये energy चल रही है, त अब जो ये contradiction है, ये energy level पर आपके body में वो pattern create करता है, जहां पर आपके energy distance, आपको पता नहीं चलता है, ठीक है, बड़ा ही subtle चीज है, तो करना क्या है, जिस दिन माल लिजे इडा का दिन है, तो ये वाला है, अब इडा से क्या करना है, जब आप सो के उठते हैं, अगर माल सांस खीचने को, inhale को हम सगुन कहते हैं, exhale को निर्गुन कहते हैं, सगुन अच्छा है, निर्गुन खराब, ठीक है, उसको मा और explain करेंगे, ये वाला जो पैर है, जो इडा वाला पैर है, उस side का, वो जमीन पर रखेंगे, फिर दूसरा पैर रखेंगे, सांस छोड़ के, ज पूरा का पूरा दिन आपका अच्छा चला गया, बहुत अमेजिंग है, बहुत अमेजिंग, ठीक, अब दिमाग में क्वेश्चन आपके ये आ सकता है, कि सर मान लीजे मैं सोके उठा, इडा का दिन है, मेरा पिंगला चल रहा है, मैं क्या करो, मैं आपने पैर निकाल ले आपकी स्टाफ है, जब आप इस करवट लेटते हैं, तो क्या होता है, ये वाली नाग खुल जाती है, फिल करेंगे आप ऐसा, अगर इस करवट लेटते हैं, तो ये वाली नाग खुल जाती है, सेम वही कंसेप फॉलो करना है, अगर मान लीजे मुझे इडा चलाना है, मान जब भी आप बिस्तर से उठ रहें मॉर्निंग सबसे पहली चीज सुबह सुबह आपने क्या किया कैलेंडर देखा अपने मन में एक बना लिया कि सुबह कल इडा है या पिंगला है जब सुबह आप सो के उठते हैं इडा का दिन है इडा चल रहा है बहुत बढ़ियां नहीं चल रहा है तो राइट करवट लेट गए थोड़े दर इडा चलने लगेगा ठीक ठीचा पैर रखा चले गए पूरा दिन शुबह हो गया आपका ये एक चीज देगे ये जो चीज है न धीरी धीरे पता क्या होगा आप इतने ज्यादा सिंक हो जाएंगे मून एनरजी के सा कि आप अपनी नॉस्टिल देखके बता देंगे कि आज दिन कौन सा है किसका दिन आजड़ा का है कि पिंगला का है इतना अपने आप हो जाएंगे ठीक है और एनरजी लेबल पर जो ये सटल वाइबरेशन है जो इतना ज्यादा डिस्टर्ब करती है आपको जो आप मतलब ह ये मून एनरजी के साथ आपने एक ये चीज़ कर ली ठीक है मतलब हम अपना घर से बाहर निकलते है अब देखिए क्या होरा रहाए आपस ग्यान धीजिये कि सब चकर ही खताम हो जाए ठीक है अब वही हो रहा है आप सुबह उठे आपने अपने दिन बढ़िया कर लिया ठ पुर्णिमा को होते हैं, उस कहीं और नहीं होते हैं, इसी बज़ा से, ठीक है, तो अब क्या किया, आपने, वो कर लिया, अब माली जब घर से बाहर निकल रहे हैं, ठीक है, इडा, पिंगला, सुशुम्ना, जब आपकी दोनों नॉस्टिल चलती है, वो सुशुम्ना है, ठीक तो अब माल लीजिए कि आप घर से बाहर निकलना है, आप आफिस जा रहे हैं, ठीक, अब आपको, अपने अपने, अमेशा नॉस्टिल चेक करना है, ऐसा किया, ब्लो किया, नॉस्टिल चेक की, जो नॉस्टिल चल रही है, सास खीचा, घर से बाहर वही वाला प्यार, अब मैं रूम से बाहर, इस घर से बाहर निकलूँगा, उसकी एनरजी अलग है, ठीक है, मेरा जो प्रवेश है, एक उर्जा मंदल से दूसरे उर्जा मंदल में अच्छा होना चाहिए, अगर नहीं अच्छा हुआ तो क्या होगा, वापस से वो जो सटल वाइब्रेशन है, मेरी वो डिस्टर्ब होगी, जब मैं डिस्टर्ब होगा, तो फिर मैं चीज़े सही नहीं कर पाऊँगा, जब आप इस रूम से, जैसे आप अपने घर से बाहर निकल रहे हैं, वो एक एनरजी एनरजी इन्वारिमेंट है, उससे आप दूसरी एनरजी इन्वारिमेंट में जा तो आपका प्रवेश शुब कैसे होगा, जो नॉस्ट्रिल चल रही है, सांस खीचा, वही पैर बाहर निकला, फिर दूसरा पैर बाहर निकला, सांस छोड़ दिया, अब आपका प्रवेश उस एनरजी मंडल में कैसा हो गया, अच्छा हो गया, अब जब अच्छा हो गया, तब हमें ब्रीथ आउट करना है, मतलब पैर निकल के दूसरा पैर रख लिया, तब सांस छोड़ दूसरा पैर आपके बाहर रख लिया, तब सांस छोड़ दूसरा पैर आपके बाहर रख लिया, तब सांस छोड़ लिया, ठीक है, ठीक है, ब्रीधिंग पैटर्न का और फ् feeling आनी शुरू हो जाना, क्योंकि महादेव जो है न, ये जागरीत होना शुरू हो गए, ठीक है, तो यही तो आपकी energy control कर रही है, जो आपका breathing pattern है, जैसे अगर आप समझ लीजिए कि, road पे जा रहे हैं, ठीक है, आप रास्ता क्रॉस कर रहे हैं, सामने से गाड़ी आ गई, क्या होता है, सांस पहले रुख जाती है, नोटिस किया है आपने, तो आपके energy का और आपके सांसों का बड़ा गहरा relation है, ठीक है, और यही जो जितने भी प्रानायाम technique है, meditation technique, वहाँ पी भगवान गौतब मुद्य ने क्या कहा, सिर्फ सांसों को देखो, ठीक है, आप अपने सांस को control करके, आप अपने जीवन को बदल सकते हैं, आप अपनी energy को बदल सकते हैं, और यही पूरा का पूरा स्वर्विज्यान है, स्वर्विज्यान कहता है कि it is the science of breathing, जिससे आप प्राण उर्जा को control कर सकते हैं, और प्राण उर्जा को control किया, तो चमतकार ने बताया, आप किस तरीके से चमतकार हो रहे हैं, अब यह आप मेरे को यह भी बता रहे थे कि सुर्विज्यान के एक manifestation होती है, जिसमें मंदिर भी आते हैं, स्वास्तिक भी आता है, इसके बारे में प्रीज वोड़ा सा बताओ, मंदिर का पहले समझते हैं, तो आप लोगों ने पिरामिट देखा है, एजिप्ट में जो पिरामिट होता है, वो golden ratio पे बना होता है, ठीक है, 1.168 ऐसा कुछ उसका एक ratio होता है, उसमें जो उसका height है और half base को लेके वो निकाला जाता है, ठीक है, तो जब उस golden ratio पे वो पिरामिट बनता है, तो पिरामिट क्या करता है, वो energy को absorb करता है, ठीक है, यह हमारी एक चीज हो गई, तो जो हमारे मंदीर में जो गुम्बद बनता है, आप देख रहा है, जो उपर के वो होते हैं, वो पिरामिट है एक तरह से, उसको different different shape या form दे दिया गया, बट है तो वो पिरामिट है, ठीक, वास्तु में क्या हम कहते हैं, वास्तु में हम यह कहते हैं, जो west direction है, वो manifestation की direction है, ठीक है, तो अगर आप west direction की तरफ face करके, अगर अपनी बात कहेंगे, तो आपकी बात universe सुनेगा, और आपको वो चीज़े manifest करने के लिए, मतलब प्रेरीट करेगा, या हो जाएंगी प्रेरीट, जितने भी दुनिया में अच्छे मंदिर, जो पुराने भी मंदिर हैं, जो सारे वास्तु से जो बने वी हैं, जैसे आप तिरूपती बाला जी के मंदिर की बात कर लीजी, ठीक है, वहाँ पे north east में बड़ा सा लेख है, साउथ east में वहाँ पे आपका kitchen है, उनका आता है, जिसकी अगनी कभी नहीं बुछती, मतलब 24 by 7 जो है, वहाँ पे पकवान बनता रहता है, भगवान जो बैटे हैं, वो बैटे हैं west में, ठीक, और आपने उसके उपर मंदिर बना दिया, गुमबद उनका जो गर्भगरी है, वो exactly west में, उसके उपर आपका गुमबद हो गया, ठीक, और आप भगवान के सामने कहां जा रहें, आप जा रहें, मतलब भगवान west में बैटे हैं, भगवान east को देख रहें, आप भगवान के सामने खड़ें, आप west के तरफ देख रहें, ठीक, जो यह गुमबद बना है, यह क्या करता है, energy absorb करता है, और वहाँ पर distribute करता है, अब उस जगह की energy high हो गई, ठीक है, अगर आप सिर्फ matter है, मतलब अगर आप ऐसे बैठे हैं, बीटा लेवल में हैं, उस तरीके से आप कुछ भी manifest नहीं कर सकते हैं, energy से energy को बदला जा सकता है, matter से energy को नहीं बदला जा सकता है, जैसे मैं अभी इस form में बैठा हूँ, I am matter, ठीक है, when I change my frequency, तब मैं energy form में चला जाता हूँ, तो जब मैं वहाँ पहुंचा मंदिर में, वहाँ की energy और frequency इतनी high है, कि मेरी energy और frequency high हो गई है, अब मैं energy के form में आने लगा, अब मैं energy को convert कर सकता हूँ, ठीक, यह समझ में आगया, ठीक है, तो यह, मतलब जिस किसी को भी यह manifestation technique करनी है, अगर आप मंदिर जाते हैं, तो घर के आजपास एक ऐसा मंदिर ढूलिए, इसी चीज़ को मैं और आप करूं, अब जब आप मंदिर में प्रवेश करते हैं, सबसे पहली चीज़ आपको क्या करनी है, सांस को चक करना है, अब आपका प्रवेश, जो बाहर की उर्जा मंदल से, मंदिर की जो energy है, वो अच्छा होना चाहिए, तो सेम चीज इन्हेल किया मा लेजे राइट नॉस्टिल चल रही है तो राइट प्रायर मंदीर में रख लिया अब आपके सटल लेवल पर बाइब्रेशन में कोई चेंज नहीं हुआ आपका जो ट्रांजिशन है फ्रॉम वन एनर्जी टो अनाजर एनर्जी वो बिल्कुल सही होगी भगवान के सामने आप जाएगे वेस्ट में जहां भगवान बैठे है उनके सामने खड़े होईगे अब आपकी फ्रिक्वेंसी बढ़नी शुरू हो गए ठीक है अब आपको उनके सामने जब आप हाँ जोडते हैं तो ये ऐसा नहीं करना है ये ऐसा होना चाहिए बनलब पूरी तरीके से आपकी उम्लिया जो है ठीक है तो हमें फाइव एलिमेंट का सहरा लेना है अब मैंने क्या किया इनहेल किया और जो भी मेरी wish है जो भी मेरी wish है उसको भी मैंने साथ में inhale किया ठीक और आख बंद करके भगवान के सामने अपनी अब क्या कर रहा हूँ मैं ऐसा imagine कर रहा हूँ कि जो मेरे शरीर में 72,000 नाडिया है उनसे वो energy जो है मेरे शरीर से निकल के इस मंदिर की energy के साथ मिल रही है और universe में वो विलीन हो रही है ताकि वो universe आपको उसको वापस दे सके तो अब वहाँ पे जब आप पहुंचे आपकी frequency already बहुत high है आपने inhale किया 72 नाडियों से आपने ऐसा inhale किया और आपने अपनी wish भी inhale की साथ और आपका ये five element भी उसमें आ गया और जब आपने फिर थोड़ी दर तक hold करके रखेंगे आँख बंद किया थोड़ी दर तक hold करके रखेंगे और ये imagine करेंगे कि अब आप transmit कर रहे है from नाभी this is getting transmitted आपकी सारी 72 नाडियों में वो wish जो है वो transmit हो रहा तेरे देरे universe में transmit हो रहा है ये करके आप सांस छोड़ दीजिए ये जो एक simple सी technique है जब आप मंदिर में pray करने जाते हैं ठीक है ये आपकी energy बहुत enhance करता है और जो भी बात आप कहते हैं वो बात बहुत तेजी से universe में फैलती है because it's all about energy right तो आपने energy को utilize किया आपने वास्तु को west direction क्या है west manifestation का direction है आपने higher energy में उजा के वो बात कह दी तिरुपती बाला जी के मंदिर में सारी मान्यता है पूरी हो जाती है क्यों पूरी हो जाती है बहुत simple सा reason है वो west में बैटे हैं वहां के energy बहुत high है मंदिर जो बहुत famous है उन दोनों में भगवान जो हो west में रहती है और जो एक मंदिर थोड़ा सा कम famous है वहां पे थोड़ा अलग है तो क्या होता है जब आप वास्तु के principles जब आप जाते हैं और west में जब आप इस तरीके से वो ritual करते हैं आप नहीं भी करते हैं मालनी जी आपने ये inhale नहीं किया मतलब ये उसको और powerful कर रहा है आप जाके वह सिर्फ अपना आंग बंद किया आपने आपकी energy आपने आप high हो गई आपने भगवान से अपनी बात कहे लिए तो अब वो चीज पूरी होनी क्योंकि west क्या है manifestation का direction है इक्षापूर्ती की direction है वो आपकी इक्षापूर्ती होनी शुरू हो चालेगी ठीक है तो ये एक scientific तरीका है जो जिसमें आप prayer कर सकते अगर आप prayer करना चाहते हैं मंदिर में धूंड़िये ऐसा मंदिर जहां पर वेस्ट में बैठे है east को face करके और आप उनको तो अगर आप ये करेंगे और सगुन में अगर आप प्रवेश करते हैं जो आपकी पैर जो आप नॉस्टिल चल रही है उसमें आप प्रवेश करते हैं तो आपका जो दर्शन है आपका जो वो मंदिर का जो विजिट है वो बहुत साथ है next हमारा आता है तिलक और स्वास्थिक इसको भी प्लीज एक बड़ एक स्प्रेंग करते हैं तिलक जो है ये मतलब आप मंदिर में जाते हैं अपने बच्चों के लिए बहुत अच्छा है मतलब जितने भी पैरेंट्स है उन सब लोगों को बच्चों के लिए जरूर करना चाहिए बहुत सिंपल सी टेक्नीक है आप मंदिर में गए बच्चे को लेकर अपने ठीक है हमारा बच्चे को तिलक लगाते हैं ठीक है ना आप जो है अपनी जो ये उंगली है ठीक है ये अर्थ एलिमेंट है ये अर्थ एलिमेंट क्या करता है स्टेबिलिटी लेकर आता है जब भी आप तिलक बच्चे को लगा रहे है आपने तिलक लिया ठीक है इसी उंगली से आपको लगाना यहाँ पर शिव बैठे हैं बच्चे के ठीक है आप आग्या चक्रा के बच्चे को stimulate कर रहे हैं वो क्या करेगा जो शिव बैठे हैं वो शिव energy को फिर stimulate करेंगे तो वो बच्चे का जो pattern है ना energy का वो धीर धीर वैसा हो जाएगा कि उसके जीमन में बड़ी सारी सफलता है अपने आप आने लगेंगे ठीक है बहुत मतलब बहुत powerful technique है यह ठीक है बस आपने बोला be victorious या अगर आप हिंदी में बोलना चाहें तो यशश्वी भवा बस यही कहिए कुछ मत कहिए और ठीक है complicated नहीं करना है बस इतना कहिए आपने बच्चे को कर दिया आप घर चलेगा आप चाहें अपने घर पर फूजा करते हैं बच्चे को तिलक लगा रहे हैं जब आप सांस खीचते हैं तो आपके मन में जो आप अपनी सांस खीचेंगे आप देखेंगे आपका मन एकदम शांत हो और वो इसी सह हो सकता है कि आप ब्रीतिन का पैटन का यूज कर रहे हैं जैसे ही आपने सांस खीचा मन शांत हो गया ठीक है तो जब हम कोई चीज़ करते हैं तो क्या करते हैं मान हैं बच्चे को तिलक लगा है आपने सांस नहीं खीचा तो अब आपके मन में 50,000 ख्याल वो एनर्जी आप बच्चे पर ट्रांसफर कर रहे है ठीक है वर्सेस आपने सांस खीचा आपने जब उसको तिलक लगाया आपके मन में सिर्फ एक ही थौट है तो अब वो बच्चा यशश्वी हो जाएगा मतलब उसके जीवन में इतने चमतकार होंगे शिव जो है शिव ये शोर करेंगे कि वो एनर्जी उनके जीवन में वो विक्ट्री लेके आए ठीक है बहुत अमेजिंग टेकनीक है अभी मैं आ जाता हूँ क्योंकि काफी कुछ च कर सकते हो जिसने सुर मैनिफेस्टेशन की टेकनिक्स यूज करियो लाइफ में कि वो पहले ऐसा था उसके बाद उसकी लाइफ में यह यह चेंजिस आ गए उच ऐसी कुछ केसिस्टडी अगर आप शेयर कर सकते हो तो मैं अपना ही शेयर कर देता है थीक है मतलब मेरी बिटिया है मैं उसके साथ यह करता हूँ ठीक है मतलब हम मंदिर जाते है वहाँ जहां मैं रहता हूँ वहाँ विकेंड में क्या होता है कि वहाँ पे हिंदी क्लास चलती है मंदिर में तो एवरी विकेंड हम लोग मंदिर ज बिटिया अपनी क्लाश करती है उसका घरा तो मैं यह टेखनीक जो है बच्चे के साथ करता हूं भी विक्टीरियस ठीक है अभी उसका हिंदी का एक्जाम हुआ था तो उसके 62 मार्क्स आयते 60 में ठीक है तो मैं अभी यहां पर था जब आया था तो मेरी वाइफ ने जब सारे उसके अवार्ड आये इस तरीके की चीज़े तो वो एनरजी लेवल पर आप वो चीज़े कर रहे है ठीक है हम क्या करते है ना बहुत सारे रेमेडीज ये वो बहुत सारे चकर में फजाते है एनरजी को समझते है ठीक है अगर आप मैं भी कहा रहा हूं कि जो भगवान सब्सक्राइब बिलकुल कोई बनाते हैं तो उसके बनाते समय आपकी एनर्जी कैसी है और उसको किस जब हम सांस भी लेते हैं, जब आप सांस ले रहे हैं, आपकी नाभी उपर जा रही है, पेट उपर जा रहा है, फिर यहां से वो टर्न होता है, और टर्न होके फिर उपर जाता है, तो यह जो movement न ऐसा है, तो यह clockwise movement, जब आपने शरीर में clockwise movement establish करते हैं, तो आपकी energy positive होनी शु universe में energy level पर दो जगह से connected, एक हमारा main door हो गया, एक हमारा north east हो गया, ठीक है, बस main door की बात कर लेते हैं, और दोनों की बात कर लेते हैं, तो जो स्वास्तिक मालिज आपका main door अच्छी जगह पर नहीं है, अगर अच्छी जगह पर है, तो घर क्या 70% वास्तू ऐसे ही सही होग जो एक zone जो होते हैं, marking होते हैं, अगर वहाँ पर आपका door अच्छी जगह पर है, तो अच्छा हो गया, नहीं हुआ तो क्या कर सकते हैं, ठीक है, तो उसके और भी वास्तू remedies हैं, हम लोग की YouTube channel, मैंने YouTube channel पे जो है, मैंने free का पूरा का पूरा वास्तू course पढ़ा है, जाके आप वहाँ पर पूरा का पूरा सीख सकते हैं, वो परफॉर्म करते हैं, ठीक है, एक simple remedy मैं आपको बताता हूँ, ठीक है, कि स्वास्तिक बनाएंगे, स्वास्तिक जो है representation है clockwise energy का, ठीक है, तो जब अगर घर का entrance, अगर anti-clockwise energy अगर absorb कर रहा है, तो जब आपने स्वास्तिक ब इसे बनाएंगे स्वास्तिक, अगें हमारी जो प्रित्वी ततो है, ठीक है, long term result, यह इसी को use करना है हमें, ठीक है, अनामिका उंगली को, और सगुन में बनाना है, सास खीचा मतलब उसमें कोई और energy mix नहीं होनी चाहिए, सास खीचा आपने नीचे से लेके उपर गये, यह हो गया, फिर इधर से इधर, ठीक है, left से right, यह आपने plus बना दिया, यहाँ left से right आप गये, फिर यहाँ पे आप नीचे एक line खीची, फिर दूसा वालो जो था, वहाँ पे एक line और यहाँ पे एक line, बन गया स्वास्तिक, फिर जहाँ पे आपने end गया, वहाँ एक बिंदी, एक बिंदी, एक बिंदी, एक बिंदी, जब आप इस तरीके से बना रहे हैं, तो आप उसके clockwise movement को भी उसमें बना रहे हैं, आप देख रहे हैं कैसे यह mover गया, इधर गया, फिर इधर गया, इधर, मतलब पूरा का पूरा जो movement है, वह clockwise ही हो रहा है स्वास्तिक का, और साथ म energy आ रहे हैं, उसको block करना शुरू करेगा, ठीक है, ऐसे ही स्वास्तिक आप अपने South East में बना सकते हैं, अपने North East में बना सकते हैं, तो स्वास्तिक को अगर इस तरीके से आप बनाएंगे और इस परपस से बनाएंगे, तो वह बहुत अच्छा रिज़र देगा,